नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है पशु परिचर की वेटनरी साइंस वाली क्लासेस में। दोस्तों अपन रेगुलर पशु परिचर के लिए दोस्तों वेटनरी साइंस की क्लासेस कर रहे हैं। तो दोस्तों आज की हमारी क्लास नंबर आठ है। इससे पहले की क्लासेस आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जा करके देख सकते हैं। तो दोस्तों फिर से आप सभी भाइयों से एक ही रिक्वेस्ट है, जो भी भाई पशु परिचर की तैयारी कर रहा है या भी वेटनरी से संबंधित किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों सभी चैनल को सब्सक्राइब करें और जितने भी आपके साथी भाई वेटनरी से संबंधित या पशु परिचर से संबंधित परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों उन्हीं के पास में इस चैनल को दोस्तों ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। दोस्तों आज की क्लास में अपन बात करने वाले हैं कि विभिन्न जानवरों में जो उनकी उम्र का निर्धारण होता है, उनकी उम्र कैसे ज्ञात की जाती है, उन तरीकों के ऊपर दोस्तों अपन क्वेश्चंस देखने वाले हैं। तो दोस्तों क्लास को लास्ट तक कंप्लीट पूरा जरूर देखिएगा। आज की क्लास का अपना पहला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि भैंस में फुल माउथ कंडीशन की उम्र क्या होती है। इन फुल माउथ कंडीशन किसे बोलते हैं कि भैंस का पूरा मुंह है दांतों से कब भर जाता है, यानी कंप्लीट दांत किस उम्र में भैंस के अंदर दोस्तों आ जाते हैं, चार वर्ष, चार पॉइंट पांच वर्ष, पांच वर्ष या दोस्तों छह वर्ष। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका जो भैंस होती है दोस्तों उसके अंदर जो फुल माउथ कंडीशन की उम्र होती है दोस्तों वो होती है छह वर्ष। यानी जो भैंस होती है उसके अंदर जो फुल माउथ कंडीशन की उम्र होगी दोस्तों कितने वर्षों में होती है, छह वर्ष की उम्र में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि घोड़े में फुल माउथ कंडीशन की उम्र कितनी होती है। जो हॉर्स होता है, घोड़ा होता है, उसके अंदर फुल माउथ की कंडीशन दोस्तों कितने वर्षों में हो जाती है, चार पॉइंट पांच वर्ष, पांच वर्ष, चार वर्ष या दोस्तों छह वर्ष। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा घोड़े की फुल माउथ कंडीशन कितनी होती है, चार पॉइंट पांच वर्ष दोस्तों घोड़े की फुल माउथ कंडीशन होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, केनाइन दांत किस जानवर में अनुपस्थित होते हैं, गाय में, भेड़ में, घोड़ी में या दोस्तों उपरोक्त सभी। तो दोस्तों जो केनाइन दांत होते हैं ये गाय के अंदर भी अनुपस्थित होते हैं, भेड़ के अंदर भी दोस्तों अनुपस्थित होती है। बात की जाए दोस्तों घोड़ी के अंदर भी अनुपस्थित होते हैं। लेकिन बात करें हॉर्स मेल की यानी घोड़े के बारे में तो दोस्तों घोड़े में केनाइन दांत अनुपस्थित होते हैं और घोड़ी में अनुपस्थित होते हैं। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका उपरोक्त सभी, यानी इन तीनों के तीनों जानवरों में जो केनाइन दांत होते हैं दोस्तों एब्सेंट होते हैं, अनुपस्थित होते हैं। दोस्तों आप सभी भाइयों से एक रिक्वेस्ट है, अगर क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हैं दोस्तों प्लीज चैनल को दोस्तों ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें और सभी भाइयों के पास में दोस्तों शेयर ज्यादा से ज्यादा करने की कोशिश करें। देखिएगा दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं कि डेंटल पैड किस जानवर में पाया जाता है। डेंटल पैड क्या होता है दोस्तों, जो केनाइन दांत अनुपस्थित होते हैं उनके स्थान पर एक खाली स्थान उपस्थित होता है, तो उसी स्थान को दोस्तों डेंटल पैड बोला जाता है। तो बात करेंगे दोस्तों गाय के अंदर, हाँ जी मेरे दोस्तों गाय के अंदर ही ये डेंटल पैड होता है जो उपस्थित होता है, क्योंकि इसमें केनाइन दांत अनुपस्थित होते हैं, उस खाली स्थान पर एक जगह होती है दोस्तों, उसे डेंटल पैड के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों कि पशुओं में उम्र ज्ञात करने का तरीका कौन सा होता है? रिकॉर्ड के द्वारा, सींगों की वलय के द्वारा, पशु की भौतिक अवस्था के द्वारा, या ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। तो दोस्तों पशु का कब उसका जन्म हुआ है उस हिसाब से उसका रिकॉर्ड रखकर भी पशु की उम्र का निर्धारण कर सकते हैं, ये भी सही होगा। सींगों की वलय के द्वारा भी दोस्तों अपन ज्ञात कर सकते हैं। जैसे भैंस हो गई दोस्तों, भैंस के अंदर जो प्रथम वलय होती है सींगों की वो तीन वर्ष के दौरान बनती है और फिर बाद में प्रत्येक वर्ष के बाद में एक एक वलय बनती जाती है। तो दोस्तों सींगों के द्वारा भी अपन ज्ञात कर सकते हैं और पशु की भौतिक अवस्था के आधार पर भी दोस्तों निर्धारण किया जा सकता है। तो दोस्तों राइट आंसर करेंगे उपरोक्त सभी, यानी इन तीनों तरीके से दोस्तों पशु की उम्र ज्ञात की जा सकती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि जानवरों में उम्र निर्धारण करते हैं, कैसे करते हैं? ऊपरी ऊपर के जबड़े के इंसाइजर से, नीचे के जबड़े के इंसाइजर से, या ऊपर के जबड़े के केनाइन से, या नीचे के जबड़े के केनाइन से। तो दोस्तों जो जानवर होते हैं उनमें जो उम्र का निर्धारण किया जाता है, निचले वाले जबड़े के जो इंसाइजर टीथ होते हैं दोस्तों, इनके द्वारा दोस्तों जानवरों में उम्र निर्धारण की जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, चिक टीथ होते हैं दोस्तों, जो चिक टीथ होते हैं वो कौन से दांतों को बोला जाता है? इंसाइजर केनाइन को, प्रीमोलर मोलर को, या दोनों को, या दोस्तों ऑप्शन नंबर डी कोई नहीं। तो दोस्तों जो चिक टीथ के नाम से होते हैं, प्रीमोलर और मोलर टीथ जो आपके होते हैं कौन से? पी एम और एम, यानी प्रीमोलर टीथ और मोलर टीथ जो होते हैं ये चिक टीथ के नाम से दोस्तों कहलाए जाते हैं। ठीक, तो दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। क्वेश्चन क्या है अपना? क्वेश्चन देखिएगा कि केनाइन दांत एवं ऊपरी इंसाइजर किस जानवर में अनुपस्थित होते हैं? गाय के अंदर, घोड़ी के अंदर, ऊंट के अंदर, या दोस्तों ऑप्शन नंबर डी कुत्ते के अंदर। तो दोस्तों जैसा कि हम पहले ही बात कर चुके हैं, इंसाइजर जो दांत होते हैं वो गाय के अंदर अनुपस्थित होते हैं, लेकिन दोस्तों इसी के साथ में दोस्तों इसमें ऊपरी जबड़े की जो इंसाइजर टीथ होते हैं आपके, यानी आई और सी दोनों के दोनों दांत इसमें दोस्तों अनुपस्थित होते हैं, किसके अंदर? गाय के अंदर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, यदि गाय के सींग में चार वलय पाई जाती है तो दोस्तों गाय की उम्र क्या होती है दोस्तों? तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मैंने जैसे कि आपको बताया है कि प्रथम वलय तो कितने वर्ष में बनेगी, तो दोस्तों तीन वर्ष में।
तीन वर्ष में तो दोस्तों एक वलय बन गई जो पहली होती है, बाकी की वलय दोस्तों प्रत्येक वर्ष में बनती है, यानी एक तो ये हो गई प्लस इसमें अपन तीन कर देंगे तो चार वलय हो गई। तो दोस्तों यहाँ पर अपन प्लस तीन और करेंगे तो दोस्तों छह वर्ष पशु की उम्र निकल करके आ जाएगी। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, छह वर्ष उस पशु की उम्र होगी जिसके सींगों में कितनी वलय होती है दोस्तों, चार वलय होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि किस जानवर के ऊपर के जबड़े में इंसाइजर दांत अनुपस्थित होते हैं और उनके स्थान पर डेंटल पैड पाया जाता है। तो क्वेश्चन अपन ने देख लिया है। तो दोस्तों गाय, भैंस, बकरी और उपरोक्त सभी, तो दोस्तों इन सभी के अंदर दोस्तों डेंटल पैड उपस्थित होता है और ऊपरी जबड़े के जो इंसाइजर दांत होते हैं दोस्तों वो अनुपस्थित होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि घोड़ी में कौन से दांत अनुपस्थित होते हैं। तो दोस्तों जो घोड़ी होती है इसके अंदर केनाइन टीथ अनुपस्थित होते हैं और घोड़े के अंदर दोस्तों ये उपस्थित होते हैं। तो राइट आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर बी, घोड़े के अंदर कौन से दांत अनुपस्थित होते हैं, केनाइन दांत। संख्या में कितने होते हैं, चार। ठीक है, टोटल घोड़े में दांतों की संख्या बात की जाए तो दोस्तों चालीस होती है, लेकिन घोड़ी की बात करें तो दोस्तों उसमें छत्तीस होंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, गाय में कुल कितने दांत होते हैं, बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस या अड़तीस। तो गाय के अंदर दोस्तों थर्टी टू यानी बत्तीस दांत उपस्थित होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, भेड़ जिसके स्थायी दांत गिर गए हो क्या कहलाती है? कि ऐसी भेड़ जिसके सभी स्थायी दांत होते हैं, जो टाइम परमानेंट टीथ होते हैं दोस्तों, वो सभी गिर जाते हैं, तो उस भेड़ को क्या बोला जाएगा, टप्पर, गम्मर, सरवर या स्पाइड। तो दोस्तों ऐसी भेड़ जिसके सभी दांत गिर जाते हैं उसे गम्मर बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपका कि भेड़ में फुल माउथ कंडीशन की उम्र क्या होती है? कि भेड़ में जो फुल माउथ कंडीशन की उम्र होती है दोस्तों वो कितने वर्षों में होती है, चार पॉइंट पांच वर्ष, पांच वर्ष, सात वर्ष या दोस्तों चार वर्ष। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा <coughs> भेड़ के अंदर फुल माउथ कंडीशन की उम्र चार वर्ष, फोर इयर्स होती है मेरे दोस्तों। ठीक है, <coughs> अगला क्वेश्चन देखते हैं, डेंटल स्टार एवं ग्लैंस ग्रूव पाई जाती है। जो डेंटल स्टार एवं ग्लैंस ग्रूव होती है वो कौन से पशुओं में पाई जाती है, ऊंट में, घोड़ी में, गाय में या दोस्तों कुत्ते में। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा हॉर्स, घोड़े में डेंटल स्टार और ग्लैंस ग्रूव उपस्थित होती है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपका, जानवरों में उम्र निर्धारण के लिए सबसे अधिक प्रचलित एवं विश्वसनीय विधि कौन सी है? सींगों की वलय के द्वारा, दांतों के द्वारा, भौतिक अवस्था के द्वारा या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो सबसे प्रचलित एवं विश्वसनीय विधि है जानवरों की उम्र का पता लगाना, तो दोस्तों उनकी दांतों की संख्या गिनकर के दोस्तों पशुओं की उम्र का पता लगाया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि वह उम्र जिस पर जानवर के स्थायी दांत गिरने लग जाते हैं वो कौन सी उम्र होती है दोस्तों? तो दोस्तों ब्रेकन माउथ जो अवस्था होती है, इस अवस्था में जानवर के सभी दांत गिर जा, गिरने लग जाते हैं। और दोस्तों गिर जाते हैं यानी गिर गए होते हैं, उस अवस्था को क्या बोलते हैं? गम्मर अवस्था। लेकिन जब गिरने शुरू हो जाते हैं तो उस अवस्था को बोला करते हैं ब्रोकन माउथ अवस्था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, घोड़ा एवं घोड़ी के किन स्थायी दांतों में अंतर पाया जाता है? तो दोस्तों पहले ही बात कर चुके हैं, जो घोड़ा और घोड़ी के अंदर जो अंतर पाया जाता है दोस्तों वो केनाइन टीथों का अंतर होता है। और ये अंतर कितने होता है दोस्तों? चार। यानी केनाइन टीथ जो होते हैं वो चार होते हैं घोड़े के अंदर, और घोड़ी के अंदर दोस्तों ये अनुपस्थित होते हैं। तो घोड़े के बाद, घोड़े के अंदर हॉर्स की बात करें तो चालीस दांत होते हैं। बात करें घोड़ी की तो दोस्तों इसमें थर्टी सिक्स यानी छत्तीस दांत होते हैं घोड़ी के अंदर, मेयर के अंदर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि गाय में कौन सी स्थायी दांत अनुपस्थित होते हैं? जो आपकी काऊ होती है, गाय होती है, इसके अंदर दोस्तों कौन से स्थायी दांत होते हैं जो अनुपस्थित होते हैं? इंसाइजर, केनाइन, प्रीमोलर या मोलर। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका जो केनाइन टीथ होते हैं दोस्तों ये गाय के अंदर अनुपस्थित होते हैं। लेकिन इंसाइजर की बात करें तो दोस्तों ये ऊपरी जबड़े के तो अनुपस्थित होते हैं लेकिन निचले जबड़े में पाए जाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि गाय में प्रथम हॉर्न रिंग कितने वर्ष की उम्र पर देखने को मिलती है? यानी जो <coughs> गाय के सींग होते हैं उसमें जो प्रथम वलय होती है, रिंग होती है, वो कितनी वर्ष पर देखने को मिलती है? एक वर्ष में, दो वर्ष में, तीन वर्ष में या चार वर्ष में? तो दोस्तों जो प्रथम वलय होती है गाय के अंदर वो तीन वर्ष की उम्र में देखने को मिलती है। कितनी वर्ष की उम्र में? तीन वर्ष की उम्र में दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा, गाय में डेंटल पैड कौन से जबड़े में पाया जाता है? जो गाय में डेंटल पैड होता है दोस्तों वो कौन से जबड़े में उपस्थित होता है?
निचले जबड़े में, ऊपरी जबड़े में, दोनों जबड़ों में या दोस्तों कहीं नहीं। तो दोस्तों जो डेंटल पैड होता है वो ऊपरी जबड़े में पाया जाता है, क्योंकि दोस्तों इसमें जो ऊपरी जबड़ा होता है इसी के अंदर दोस्तों इंसाइजर दांत भी अनुपस्थित होते हैं और कैनाइन टीथ तो दो, दोस्तों दोनों जबड़ों में अनुपस्थित होते हैं गाय के अंदर। तो दोस्तों ऊपरी जबड़े में उपस्थित होता है डेंटल पैड गाय के अंदर। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि घोड़े में स्थायी इंसाइजर दांतों का पहला युग्म किस उम्र पर दिखाई देने लगता है? कि जो घोड़ा होता है इसमें जो स्थायी इंसाइजर टीथ होते हैं दोस्तों, इनका जो पहला युग्म होता है वो कौन सी उम्र में दिखाई देने लगता है? तो दोस्तों जो घोड़ा जब ढाई वर्ष यानी 2.5 वर्ष का हो जाता है तो इस उम्र में जो स्थायी टीथ होते हैं इंसाइजर, उनका पहला युग्म पहला जोड़ा देखने को मिलने लगता है दोस्तों। ठीक है, आगे बात करें अगला क्वेश्चन, घोड़े में निपर्स किन दांतों को कहा जाता है? जो घोड़ा होता है दोस्तों उसके अंदर निपर्स किन दांतों को बोला जाता है? सेंट्रल इंसाइजर को, कॉर्नर इंसाइजर को, केनाइन को या दोस्तों मोलर को। तो दोस्तों जो सेंट्रल इंसाइजर होता है इन्हीं को दोस्तों घोड़े के अंदर निपर्स बोला जाता है। सेंट्रल इंसाइजर को घोड़े के अंदर क्या बोलेंगे दोस्तों? निपर्स बोला जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है कि सुअर में टस्क टीथ की संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों सुअर में जो टस्क टीथ होते हैं दोस्तों इनकी संख्या चार होती है। कितने होते हैं दोस्तों टस्क टीथ सुअर के अंदर? फोर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, यदि ग्लैंस ग्रूव दांत की पूर्ण लंबाई तक पहुंच चुकी है तो दोस्तों घोड़े की उम्र क्या होगी? तो दोस्तों जो ग्लैंस ग्रूव होती है वो दांत की पूर्ण लंबाई तक अगर पहुंच जाती है तो दोस्तों उस घोड़े की आयु जो होती है बीस वर्ष का घोड़ा हो जाता है वो। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, गाय में केनाइन दांतों की संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों जो गाय होती है उसके अंदर केनाइन दांतों की संख्या कितनी होगी दोस्तों? जीरो, क्योंकि दोस्तों गाय के अंदर केनाइन दांत अनुपस्थित होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, सुअर के केनाइन दांत लंबे एवं नुकीले होते हैं जो जीवन पर्यंत वृद्धि करते हैं और क्या कहलाते हैं? कि सुअर के जो केनाइन दांत होते हैं दोस्तों वो लंबे होते हैं और नुकीले होते हैं जो कि अपने पूरे जीवन पर्यंत वृद्धि करते रहते हैं, उनका आकार यानी लंबाई बढ़ती रहती है। तो दोस्तों वो क्या कहलाते हैं? टस्क टीथ कहलाते हैं और इनकी संख्या हमने देख ली कितनी होती है, चार मेरे दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, गाय में किस उम्र पर स्थायी इंसाइजर दांतों का प्रथम युग्म दिखाई देता है? तो दोस्तों गाय के अंदर जो इंसाइजर दांतों का प्रथम युग्म होता है वो कौन सी उम्र पर दिखाई देने लगता है? दो वर्ष की उम्र पर दोस्तों दिखाई देने लगता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखेंगे कि घोड़े में स्थायी इंसाइजर दांतों की संख्या कितनी होती है? जो घोड़े होते हैं हॉर्स के अंदर दोस्तों स्थायी जो इंसाइजर दांत होते हैं दोस्तों इनकी संख्या कितनी होती है? दोस्तों 12 स्थायी इंसाइजर दांत होते हैं घोड़े के अंदर। दोस्तों इसी तरीके से आप अपना प्यार और सपोर्ट हमारे इस चैनल के साथ में बनाए रखें और ज्यादा से ज्यादा सभी भाइयों के पास में दोस्तों क्लासेस को शेयर करना स्टार्ट कर दें। पशु परिचर का जब तक आपका एग्जाम होगा इसी तरीके से दोस्तों हम आपके लिए बेहतरीन शानदार दोस्तों क्लासेस डालने की कोशिश करें। दोस्तों क्वेश्चंस कहीं ना कहीं से भी आपको प्रोवाइड करवाते रहेंगे, चाहे वो किसी भी बुक्स में से आपको हमारे लिए छांट करके लाने पड़े। तो चलिएगा दोस्तों, आप सभी भाई एक बार अपना प्यार और सपोर्ट दिखाएंगे और सभी भाइयों के पास में इस क्लासेस को शेयर करेंगे। Thank you दोस्तों, धन्यवाद। जिस भी भाई ने क्लास कंप्लीट देखी है, ऐसे ही दोस्तों सभी क्लासेस को आप कंप्लीट देखा करें।